Hello students, myself Rahul Mishra, team botany CLC Sikar. आज हम यहाँ टारगेट बैच के लिए जो टेस्ट सीरीज है उसका माइनर सेकंड हम यहाँ डिस्कस करते हैं और BOTANY का जो सब्जेक्ट है वो है सेल बायोलॉजी सेकंड। ठीक है, तो यहाँ पर हम सबसे पहले 136 क्वेश्चन नंबर डिस्कस करते हैं। तो देखिए इधर, choose the incorrect match in given figure for A B C D in cell cycle of plant cell, यानी कि ये आपको एक चित्र या फिगर दे रखा है, इस फिगर में जो सेल साइकिल से रिलेटेड है आपको इनकरेक्ट मैच को चूज करना है। तो देखिए सबसे पहला अगर हम बात करें यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन देखिए ए किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, सेल ऑर्गेनेल्स डबल। ये जो ए जी वन फेज को रिप्रेजेंट कर रहा है और जी वन में मोस्ट ऑफ सेल ऑर्गेनेल्स क्या होते हैं, डबल होते हैं, तो ये स्टेटमेंट सही दे रखा है। बी देखिए किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एस फेज को, और अगर हम एस फेज की बात करें एनिमल सेल के अंदर सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन होता है, ये भी राइट they रखा है। अगर हम सी की बात करें तो देखिए सी डीएनए रेप्लिकेशन अकर, यहाँ ध्यान रखना ये गलत इनकरेक्ट दे रखा है, क्यों? क्योंकि बी सी रिप्रेजेंट कर रहा है जी टू फेज को और जी टू में सेल रेप्ली डीएनए रेप्लिकेशन नहीं होता। कब होता है वो, अगर बी बोलता तो सही होता ये। तो यहाँ पर डी देखिए cell do not divide, D में सेल का डिवीजन नहीं होता है क्योंकि वो एम फेज में होता है, तो इसीलिए अगर हम यहाँ इनकरेक्ट मैच की बात करें तो कौन सा होगा आंसर, थर्ड। नेक्स्ट हम क्वेश्चन की बात करते हैं 137। तो इधर देखिए अगर 137 में हम देखें तो ये आपको एक फिगर दे रखा है, इस फिगर में आपको choose the in correct option for A B C and D if cell has chromosome number 2n equal to 20 and DNA content is 2c in G1 phase। ठीक है, तो ध्यान रखना G1 phase में कितना दे रखा है, 2n equal to 20 and DNA content 2c है। तो अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये फिगर किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सेल डिवीजन यानी कि एम फेज, खासकर मियोसिस, क्योंकि आप यहाँ देख रहे हो क्रॉसिंग ओवर हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर कितने क्रोमोसोम है, 4 क्रोमोसोम है, सबके पास दो दो क्रोमेटिड है, तो इसीलिए इस कंडीशन में अगर हम ए पर बात करेंगे तो टू एन इक्वल टू कितना होगा, 20, कितना होगा two n equal to twenty. But यहां पर अगर डीएनए कंटेंट की बात करें तो कितना होगा, डीएनए कंटेंट फोर सी, कितना होगा डीएनए कंटेंट फोर सी होगा। अगर हम नेक्स्ट फेज में बात करें, अभी देखिए क्रोमोसोम सेपरेट नहीं हुए हैं, तो इस केस में भी यहाँ पर कंटेंट क्या होगा, chromosome number two n equal to twenty, और यहाँ पर भी डीएनए कंटेंट कितना होगा अभी फोर सी। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमारा जो टू एन ट्वेंटी और two n equal to twenty four C, A में भी यही कंडीशन है। सी थर्ड ऑप्शन <clears throat> में भी अगर हम देखें four C twenty four C, ये देखिए ये गलत दे रखा है फोर्थ में, तो ये फोर्थ गया। अब यहाँ पर अगर नेक्स्ट फेज में हम बात करें तो यहाँ पर क्रोमोसोम कैसे हो रहे हैं, सेपरेट हो रहे हैं। तो इस केस में अगर हम यहाँ देखें तो क्रोमोसोम अभी भी कितने हैं उस सेल के अंदर, टू एन इक्वल टू ट्वेंटी है, ठीक है। तो ध्यान रखना टू एन इक्वल टू अभी भी कितना है, ट्वेंटी है। अब यहाँ पर डीएनए कंटेंट कैसा हो जाएगा, ये जो डीएनए कंटेंट है वो अभी भी फोर सी है क्योंकि अभी सेपरेट नहीं हुआ है। अब सेपरेट होगा और सेपरेट होने के बाद आप देख रहे हो कंटेंट कैसा हो गया, आधा हो गया, क्रोमोसोम नंबर भी आप हाफ हो गए। तो इस केस में टू एन इक्वल टू कितना होगा, टेन, और डीएनए कंटेंट कितना हो जाएगा, फोर सी घट के टू सी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो देखिए इधर, तो इसका आंसर क्या आएगा, आंसर थर्ड, क्योंकि यहाँ एन इक्वल टू कितना हो गया, सॉरी यहाँ टू एन नहीं होगा क्योंकि ये एन होगा, सॉरी यहाँ पर चूंकि क्रोमोसोम नंबर कैसा हो गया, हाफ हो चुका है, तो इस केस में एन इक्वल टू टेन और डीएनए कंटेंट कैसा हो जाएगा, फोर सी से घटकर टू सी। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर कौन सा आएगा, थर्ड। हम नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं 138। तो देखिए इधर ड्यूरिंग, ड्यूरिंग ये फिल इन the blanks दे रखा है, the bivalent chromosome arrange on the equatorial plate. तो अगर हम इक्वेटोरियल प्लेट पर बाइवेलेंट क्रोमोसोम्स के अरेंजमेंट की बात करें तो इक्वेटोरियल प्लेट में कहाँ अरेंज होते हैं, मेटाफेज फर्स्ट में। दिस इज फॉलोड बाय, और इसके बाद अगर हम देखें मियो मेटाफेज फर्स्ट के बाद कौन सी फेज आती है, एनाफेज फर्स्ट आती है। तो इस केस में अगर हम यहाँ आंसर की बात करें तो कौन सा आएगा, metaphase first and B anaphase first. Next question जो हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर 139। तो इधर देखिए 139 question, zygotene of prophase first is characterised by. अगर हम ये जो प्रोफेज फर्स्ट की जाइगोटीन स्टेज की बात करें तो लेप्टोटीन के बाद कौन सी आती है, जाइगोटीन। तो इस जाइगोटीन स्टेज में क्या होता है, दो होमोलोगस क्रोमोसोम्स के बीच में पेयरिंग स्टार्ट होती है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। तो सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन इसी स्टेज में होता है। क्रॉसिंग ओवर ये नेक्स्ट पैकाइटीन में होती है। टर्मिनलाइजेशन ऑफ कियाज्मेटा की अगर हम बात करें ये डाइकाइनेसिस में होती है। कियाज्मेटा एपियर इसका फॉर्मेशन डिप्लोटीन स्टेज में होता है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, आंसर फर्स्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ डिस्कस करते हैं 140। तो देखिए, splitting of centromere and hence separation of chromatids occurs during. अब यहां बात कर रखी है कि क्रोमो, ये जो सेंट्रोमियर है उस सेंट्रोमियर का स्प्लिटिंग होगा जिससे बोथ क्रोमेटिड क्या होंगे, सेपरेट होंगे। तो ये किस स्टेज में होता है? तो इधर देखिए एनाफेज ऑफ माइटोसिस बिल्कुल राइट है, एनाफेज ऑफ माइटोसिस में होता है। Anaphase of meiosis first wrong है, क्योंकि मियोसिस फर्स्ट की जो एनाफेज है उसमें होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं, सेंट्रोमियर का स्प्लिटिंग नहीं होता। थर्ड देखिए एनाफेज ऑफ मियोसिस सेकंड बिल्कुल राइट है, और फोर्थ में बोथ फर्स्ट एंड थर्ड। तो हमारा जो आंसर आएगा क्वेश्चन 140 का वो है आंसर 4। अब यहाँ नेक्स्ट जो हम क्वेश्चन देखते हैं 141, तो देखिए इधर the interval between mitosis and initiation of DNA replication is represent. तो देखिए इधर अगर हम सेल साइकिल की बात करें तो सेल साइकिल में जी वन फेज के बाद आती है एस फेज। एस फेज में क्या होता है, डीएनए रेप्लिकेशन। क्या होता है, डीएनए रेप्लिकेशन। तो जी वन फेज में डीएनए रेप्लिकेशन, जी वन फेज के जस्ट बाद डीएनए रेप्लिकेशन का स्टार्टिंग होती है, और जी वन फेज किसके बाद आती है, एम फेज या माइटोसिस फेज के बाद आती है। इसीलिए इन दोनों के बीच में कौन सी फेज आ रही है, जी वन फेज, और इसको हम दूसरा नाम क्या बोलते हैं, फर्स्ट गैप फेज। तो इसीलिए आंसर क्या आएगा इसमें, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं क्वेश्चन 142। तो देखिए इधर न्यूक्लियोलस is, अगर हम न्यूक्लियोलस की बात करें तो न्यूक्लियस के अंदर क्रोमेटिन के पास, यहां अगर हम देखें क्रोमेटिन के साथ साथ न्यूक्लियोप्लाज्म में एक स्फेरिकल स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। इस स्फेरिकल स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोलस। <clears throat> क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोलस। तो देखिए it is spherical structure found in cytoplasm near nucleus, ये रॉन्ग हो गया क्योंकि साइटोप्लाज्म में नहीं होता। Spherical structure inside nucleus and having R R N A, ये बिल्कुल राइट, अ, आंसर है, क्योंकि ये जो न्यूक्लियोलस है ये कहाँ प्रेजेंट है, न्यूक्लियोप्लाज्म में, और न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर ये न्यूक्लियोलस क्या काम करता है, क्या फंक्शन करता है, ये आर आर एन ए यानी कि राइबोसोमल आरएनए का सिंथेसिस करता है।
इसीलिए अगर हम देखें तो न्यूक्लियोलस के अंदर आर आर एन ए भी प्रेजेंट होता है। तो इसका क्लियर आंसर क्या आएगा? Answer second. ये रॉड शेप स्ट्रक्चर नहीं होता, इसीलिए ये दोनों ऑप्शन कैसे हो गए? रॉन्ग हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम डिस्कस करेंगे 143, तो देखिए इधर, इन एनाफेज ऑफ माइटोसिस। अब यहाँ एनाफेज, माइटोसिस की एनाफेज के रिस्पेक्ट में कुछ ऑप्शन दे रखे हैं, कुछ स्टेटमेंट, इनमें से हमें चूज करना है कि कौन से सही हैं कौन से गलत। तो देखिए, chromosomes are moved to spindle equator. ध्यान रखना, क्रोमोसोम्स का मूवमेंट स्पिंडल इक्वेटर की तरफ नहीं होता, बल्कि कहां की तरफ होता है? अगर हम देखें मेटाफेज में क्रोमोसोम्स कहां अलाइन हो जाते हैं, बिल्कुल इक्वेटर या मिडिल में, और इसके बाद यहाँ सेंट्रोमियर स्प्लिट होता है, और इसके अलावा यहाँ पर जो सेंट्रोसोम या पोल्स होते हैं उनसे स्पिंडल फाइबर फॉर्म होकर कहाँ अटैच हो जाते हैं, काइनेटोकोर पर। तो इसके बाद जब एनाफेज शुरू होती है तो इस केस में यहाँ सेंट्रोमियर स्प्लिट होता है, और ये जो सेपरेटेड क्रोमेटिड्स हैं वो कहाँ की तरफ मूव करते हैं, सेंट्रोमियर की तरफ, जबकि इसमें क्या बोला है, स्पिंडल इक्वेटर। रॉन्ग हो गया। बी देखिए, centromere of each chromosome is toward the equator, ये रॉन्ग हो गया, क्योंकि हम यहां अगर देखें जब ये सेपरेटेड क्रोमेटिड जब मूवमेंट शो करते हैं एनाफेज में, तो इस केस में ये मान लीजिए पोल्स हैं और ये स्पिंडल फाइबर, ये काइनेटोकोर और इसी से क्या प्रेजेंट है यहाँ से ये क्रोमेटिड। तो देखिए आप देख रहे हो एनाफेज में जब क्रोमोसोम्स पोल की तरफ मूवमेंट शो कर रहे हैं तो इस केस में काइनेटोकोर या सेंट्रोमियर कहाँ की तरफ है, पोल्स की तरफ। तो ये भी कैसा हो गया, इनकरेक्ट हो गया। नेक्स्ट देखिए, each chromosomes arranged at the metaphase plate split simultaneously, बिल्कुल राइट है। यहां अभी मैं आपको वही बता रहा था कि एनाफेज में जितने भी क्रोमोसोम्स जो मेटाफेज में इक्वेटोरियल प्लेट पर अरेंज हुए थे उन सभी के सेंट्रोमियर एक साथ स्प्लिट हो जाते हैं। तो ये बिल्कुल राइट स्टेटमेंट यहाँ दे रखा है सी। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो ए और बी कैसे हो गए, इनकरेक्ट, बट सी कैसा हो गया, राइट। तो आंसर कौन सा आएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट यहाँ हम क्वेश्चन देखते हैं 144, the nucleus is separated from surrounding cytoplasm by a nuclear envelope which is, यानी कि केंद्रक के चारों ओर स्थित कोश, कोशिका द्रव से एक केंद्रक आवरण द्वारा घिरा होता है। तो ये जो केंद्रक आवरण द्वारा पृथक रहता है, इस केंद्रक आवरण को अगर हम देखें कैसा होता है, तो देखिए इधर, it is double layered and without pores, गलत है, इसमें पोर्स प्रेजेंट होते हैं। आपने देखा होगा कि ये जो केंद्रक है, अगर हम केंद्रक को देखें तो कैसा होता है, ये डबल मेम्ब्रेन बाउंड होता है कैसा है? डबल मेम्ब्रेन बाउंड। तो आप देख रहे हो यहां पर क्या प्रेजेंट है, ये पोर प्रेजेंट है। इन पोर्स को हम क्या बोलते हैं? न्यूक्लियर पोर। तो ये गलत हो गया। नेक्स्ट देखिए, it is single membrane single layered, wrong हो गया। It is double layered and with pores, तो ये राइट है इसका आंसर थर्ड। आप देख रहे हो डबल लेयर्ड है बट इसमें पोर्स भी प्रेजेंट हैं, तो आंसर क्या आएगा? थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे 145। तो देखिए इधर, it is observed that heart cells do not exhibit cell division, such cells do not divide further exist. अब देखिए अगर हम देखें हार्ट सेल में नॉर्मली डिवीजन नहीं होता और डिवीजन नहीं होता तो ये सेल्स कहाँ do not divide further and exit, तो ये जी वन फेज से एग्जिट होकर कहाँ इंटर कर जाती हैं? जी जीरो फेज में। जैसे मान लीजिए सेल साइकिल है जी वन एस जी टू, तो जी वन फेज से एग्जिट होंगी और कहाँ इंटर कर जाती हैं ये सेल्स, लाइक जैसे हार्ट सेल का यहाँ एग्जाम्पल दे रखा है जी जीरो फेज में, ये जी जीरो फेज में इंटर करेंगी, ठीक है। तो ध्यान रखना यहां पर क्या आएगा, एग्जिट फ्रॉम जी वन, ठीक है, तो जी वन से एग्जिट कर गई। Phase to enter an inactive stage called, और जी वन से एग्जिट करके किसमें इंटर किया, जी जीरो में। तो आंसर देखिए अपना कौन सा आएगा, पहले जी वन एंड फिर जी जीरो, कौन सा आ गया answer, fourth. Next 146, mitosis is a process. अब देखिए माइटोसिस के बारे में बोल रखा है, यानी कि इक्वेशनल डिवीजन या समसूत्री विभाजन। तो समसूत्री विभाजन में देखिए in which mother cell divide in four haploid cell. अगर हम माइटोसिस की बात करें तो इसमें क्रोमोसोम नंबर या प्लॉइडी पर कोई इफेक्ट नहीं होता है। मदर सेल जैसी प्लॉइडी होगी डॉटर सेल्स में भी वैसी ही प्लॉइडी रहेगी। इन केस अगर मान लीजिए कोई सेल है मदर सेल और इस मदर सेल की अगर प्लॉइडी डिप्लॉइड है यानी कि टू एन है, तो इससे जो डॉटर सेल्स बनेंगी उन डॉटर सेल्स की भी प्लॉइडी क्या होगी, टू एन होगी। लेकिन यहाँ क्या कर दिया, हैप्लॉइड, तो ये रॉन्ग हो गया। और दूसरी बात यहाँ पर फोर नहीं टू सेल्स बनती हैं। सेकंड देखिए, in which the replicated DNA molecules of each chromosome are faithfully segregates in two nuclei, बिल्कुल राइट है क्योंकि इसमें एक न्यूक्लियस होता है मदर सेल में, यहां से जब डिवीजन होता है तो डीएनए कंटेंट दो इक्वल न्यूक्लियस में क्या हो जाता है, डिवाइड हो जाता है या सेपरेट हो जाता है, तो ये बिल्कुल राइट दे रखा है। In which DNA duplication occurs many times, गलत है। माइटोसिस में भी अगर हम बात करें तो एक सिंगल टाइम डीएनए रेप्लिकेशन होता है, वो भी इन एस फेज। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो कौन सा है, आंसर सेकंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम डिस्कस करेंगे 147, तो देखिए इधर, which phase of mitosis is best for study of morphology of chromosome. अब यहाँ अगर हम क्रोमोसोम की नंबर और मॉर्फोलॉजी की स्टडी की अगर हम बात करें तो हम इसके लिए जो फेज सिलेक्ट करते हैं वो है मेटाफेज। क्यों करते हैं? क्योंकि अगर हम मेटाफेज की बात करें तो इस मेटाफेज में क्रोमोसोमल मटेरियल का कंडेंसेशन कंप्लीट हो जाता है। इसकी वजह से जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो अपना एक प्रॉपर शेप ले लेते हैं। अब इस शेप में आगे कोई चेंज नहीं होता, तो इसीलिए हम क्या करते हैं, मॉर्फोलॉजी या क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर के लिए किस फेज को सिलेक्ट करते हैं, मेटाफेज। तो आंसर क्या आएगा, सेकंड मेटाफेज। नेक्स्ट 148, which is true for pachytene. Pachytene stage के लिए यहाँ ऑप्शन में से कौन सा करेक्ट है? तो ध्यान रखना किसकी बात कर रखी है, पैकाइटीन की। तो पहला देखिए क्रॉसिंग ओवर अकर्स, बिल्कुल राइट है। टर्मिनलाइजेशन ऑफ किया, टर्मिनलाइजेशन अकर्स रॉन्ग, क्योंकि ये टर्मिनलाइजेशन होता है डाइकाइनेसिस में। होमोलोगस क्रोमोसोम्स सेपरेट, ये भी गलत है, क्योंकि होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन एनाफेज फर्स्ट में होता है। डीकंडेंसेशन ऑफ क्रोमोसोम्स रॉन्ग, ये टीलोफेज में होगा, तो ये गलत है। यहाँ पर जो पैकाइटीन के रिस्पेक्ट में ट्रू जो आंसर है वो कौन सा है, ट्रू स्टेटमेंट फर्स्ट। नेक्स्ट 149, यहाँ ये आपको एक डायग्राम दे रखा है जो किसका है, यहाँ ये सेल डिवीजन से रिलेटेड या कोशिका विभाजन से रिलेटेड है। तो यहाँ पर अगर हम देखें identify the following diagrams of cell division, ये सेल डिवीजन का है। अब यहाँ पर आप देखिए आपको दो होमोलोगस क्रोमोसोम यहाँ दिख रहे हैं, इसका मतलब जो अभी मेटाफेज प्लेट पर हैं, तो ये किसको शो कर रखा है, ये फिगर मेटाफेज फर्स्ट को शो कर रखा है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर metaphase of mitosis wrong, metaphase first बोल दिया, इसका मतलब किसका होगा, ये स्टेज मियोसिस फर्स्ट का होगा। Metaphase first of meiosis right है, metaphase second wrong, anaphase of mitosis wrong, answer आएगा सेकंड। नेक्स्ट वन फोर वन फिफ्टी, Cytokinesis in plant cell occurs in. अब देखिए किसकी बात कर रखी है, प्लांट सेल में साइटोकाइनेसिस की बात कर रखी है। तो अगर हम प्लांट सेल में साइटोकाइनेसिस की बात करें तो देखिए इधर प्लांट सेल में कैरियोकाइनेसिस हो चुका है, ये आउटर साइड इसकी सेल वॉल है। सेल वॉल की प्रेजेंस की वजह से इसमें फ्यूरो का फॉर्मेशन नहीं होता, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर कुछ वेसिकल्स सेल के बिल्कुल मिडिल में यहाँ अरेंज होती हैं और इनको हम बोलते हैं क्या, फ्रेगमोप्लास्ट। क्या बोलते हैं, फ्रेगमोप्लास्ट। ये फ्रेगमोप्लास्ट आगे चलकर कन्वर्ट होता है सेल प्लेट में। किसमें कन्वर्ट होता है, सेल प्लेट में। अब ये जो सेल प्लेट बनेगी, ये सेल प्लेट कहां की तरफ मूव करेगी, सेंटर टू पेरीफेरी। कहां की तरफ मूव करेगी, सेंटर से पेरीफेरी की तरफ, यानी कि सेंटर से दूर जा रही है। तो किस टाइप का होगा, सेंट्रीफ्यूगल टाइप का यहाँ जो साइटोकाइनेसिस होता है वो इसमें प्रेजेंट होता है प्लांट सेल में। तो आंसर क्या आएगा 150 का, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं, क्वेश्चन 151। अब देखिए इधर, during meiosis first the bivalent chromosome clearly appeared as tetrad during. तो अगर हम बाइवेलेंट क्रोमोसोम की बात करें तो ध्यान रखना ये बाइवेलेंट का फॉर्मेशन किसमें होता है, जाइगोटीन में फॉर्म होना शुरू होते हैं, लेकिन क्लियरली विजिबल किसमें होते हैं, ये पैकाइटीन स्टेज में होते हैं। तो इसीलिए आंसर क्या आएगा इसका, थर्ड। ठीक है, तो ये ध्यान रखना किसमें बनते हैं, पैकाइटीन स्टेज में क्लियरली विजिबल होते हैं। नेक्स्ट 152, तो देखिए इधर, if karyokinesis is not followed by cytokinesis then a cell. तो अगर कैरियोकाइनेसिस के बाद साइटोकाइनेसिस नहीं होता है तो इस केस में क्या होता है, न्यूक्लियर डिवीजन या कैरियोकाइनेसिस चलता रहता है। इस केस में सेल के अंदर मैनी न्यूक्लियस का फॉर्मेशन हो जाता है। इस केस में तो किस टाइप की सेल बनती है, मल्टी न्यूक्लिएटेड सेल। तो आंसर क्या आएगा, सेकंड। नेक्स्ट 153, तो देखिए इधर, how many times equational division are necessary in a somatic cell to form 64 cell. यानी कि एक सिंगल सेल से टोटल 64 सेल्स बनानी है तो इसके लिए how many times ये जो माइटोटिक डिवीजन है यहाँ लगेंगे। तो देखिए इधर सोमेटिक सेल से, तो अगर हम एक सेल से टाइम्स ऑफ डिवीजन की बात करें तो उसके लिए फॉर्मूला होता है टू की पावर एन, ठीक है। एन मतलब जनरेशन टाइम है, तो टोटल कितनी सेल बनानी है 64। तो इसके लिए आप इसको अगर कैलकुलेट करेंगे तो टू एन इक्वल टू टू की पावर सिक्स, तो ये टू से टू कैंसिल, यानी कि एन इक्वल टू कितना आ जाएगा सिक्स। तो ध्यान रखना नंबर ऑफ, अ, टाइम्स जो डिवीजन रिक्वायर्ड होंगे वो कितने होंगे सिक्स। आंसर आएगा थर्ड। नेक्स्ट 154, तो देखिए इधर transition between meiosis first and meiosis second, यानी कि एक बीच में कोई मिडिल स्टेज आती है मियोसिस फर्स्ट और मियोसिस सेकंड के बीच में, तो ये उसके मध्य संक्रमण को, अ, संक्रमण अवस्था बोलते हैं इसको। तो अगर हम देखें ट्रांजिशन फेज मियोसिस फर्स्ट और मियोसिस सेकंड के बीच में कौन सी आती है, तो ध्यान रखना इंटरकाइनेसिस। तो आंसर क्या होगा फर्स्ट। नेक्स्ट 155, तो देखिए इधर कंसीडर द फॉलोइंग, ये आपको कुछ स्टेटमेंट्स दे रखे हैं, तो इस स्टेटमेंट के बेस पर आपको असेंडिंग ऑर्डर में इसको अरेंज करना है, ठीक है, ध्यान रखना असेंडिंग ऑर्डर में। तो अगर हम देखें इसमें splitting of centromere, separation of chromatids, cluster of chromo, तो इसमें अगर हम देखें सबसे पहला जो हमारा आता है पहले होगा स्प्लिटिंग ऑफ सेंट्रोमियर। इसके बाद अगर हम बात करें स्प्लिटिंग होने के बाद सेपरेशन ऑफ क्रोमेटिड होगा। सेपरेशन ऑफ क्रोमेटिड जैसे ही होंगे तो सेपरेटेड क्रोमेटिड्स को हम क्या बोलेंगे, ये मोनाड स्टेज में आ जाते हैं, यानी कि ये होगा थर्ड नंबर पे। नेक्स्ट अगर हम देखें ये सेपरेट होने के बाद जो क्रोमेटिड्स हैं वो पोल्स की तरफ जाएंगे और क्लस्टर ऑफ क्रोमेटिड्स का यानी कि डिफरेंट क्रोमोसोम्स के क्रोमेटिड पोल्स पर जाकर अरेंज हो जाएंगे, उसको हम बोलेंगे क्लस्टर ऑफ क्रोमेटिड्स, यानी कि ये कौन सा होगा फोर्थ नंबर पर। Next formation of nuclear assembly, तो पोल्स पर पहुंचने के बाद उन क्लस्टर ऑफ क्रोमेटिड्स के चारों तरफ क्या फॉर्म हो जाएगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, तो ये फिफ्थ नंबर पे आएगा, तो इसीलिए आंसर क्या आएगा A B D, first answer आएगा इसमें। नेक्स्ट हम देखते हैं 156, तो देखिए इधर what shape is taken by an acrocentric and telocentric chromosome at anaphase of meiosis, ठीक है। तो देखिए अगर हम एक्रोसेंट्रिक और टीलोसेंट्रिक क्रोमोसोम की बात करें तो एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम में अगर हम देखें इसका जो एक आर्म होती है वो बहुत बड़ी होती है जबकि दूसरी आर्म छोटी होती है। तो जब ऐसे क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं तो जे शेप्ड स्ट्रक्चर बनाते हैं। किस टाइप से स्ट्रक्चर बनाएंगे? जे शेप्ड स्ट्रक्चर बनाते हैं। आप देख रहे हो कैसा है, जे शेप्ड स्ट्रक्चर। तो एक्रोसेंट्रिक कैसा बनाएगा? जे शेप। जबकि टीलोसेंट्रिक की अगर हम बात करें, टीलोसेंट्रिक जो क्रोमोसोम होते हैं उसको अगर हम देखें उसमें जो सेंट्रोमियर है वो कहाँ प्रेजेंट होता है? टर्मिनल पार्ट पर होता है। तो इस केस में ऐसे क्रोमोसोम में जब सेंट्रोमियर स्प्लिट होता है तो इस टाइप से ये क्रोमोसोम स्ट्रक्चर बनाते हैं, यानी कि आई शेप। तो यहां पर आंसर क्या आएगा? J and I, third. Next 157, chromatin is. अब देखिए अगर हम you chromatin की बात करें, यहां पर you chromatin दे रखा है, तो you chromatin जब हम डीएनए या न्यूक्लियस के अंदर जो क्रोमेटिन है उसको जब डाई से कलरफुल करते हैं तो कुछ ऐसे रीजन्स हमें दिखाई देते हैं क्रोमेटिन में जो लाइटली स्टेंड होते हैं, उनको हम बोलते हैं you chromatin. जबकि कुछ डार्क स्टेंड रीजन्स हमें दिखाई देते हैं उनको हम बोलते हैं हेटेरोक्रोमेटिन। तो ये जो you chromatin है वो कैसे हैं? लाइट स्टैंड है या वीक स्टैंड होते हैं। और ये ट्रांसक्रिप्शनली कैसे होते हैं? एक्टिव होते हैं, यानी कि इनसे डीएनए से आरएनए और आरएनए से प्रोटीन बनती है। तो इसीलिए यहाँ आप देख रहे हो ट्रांसक्रिप्शनली कैसे हैं, एक्टिव हैं, क्योंकि डीएनए से आरएनए का फॉर्मेशन हो रहा है। तो आंसर आएगा फोर्थ। नेक्स्ट 158, ये बिल्कुल एनसीईआरटी बेस आपको यहाँ क्वेश्चन दे रखा है। तो देखिए ये बिल्कुल एनसीईआरटी में फिगर दे रखा है ट्वेल्थ क्लास में। यहाँ अगर हम इस डायग्राम को देखें तो इस डायग्राम के अंदर ये जो ए नंबर है ये शो कर रखा है डीएनए के लिए, यहाँ ये बी शो कर रखा है हिस्टोन ऑक्टामर, और सी रिप्रेजेंट कर रखा है एच वन हिस्टोन। किसको रिप्रेजेंट कर रखा है? एच वन हिस्टोन प्रोटीन। तो इसके अकॉर्डिंग जो हमारा आंसर आएगा वो है second, A DNA, B histone octamer and C histone H one. Next 159, यहाँ क्रोमोसोम के आपको टाइप दे रखे हैं और सामने पोजीशन ऑफ सेंट्रोमियर दे रखी है। तो देखिए अगर हम मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम की बात करें, मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम में सेंट्रोमियर बिल्कुल मिडिल में होता है। कहाँ होता है? At middle. तो ए का आ गया सी।
और वो आपको केवल एक ही ऑप्शन में दे रखा है सेकंड में। एक्रोसेंट्रिक में अगर हम देखें तो एक्रोसेंट्रिक में नियर टर्मिनल पार्ट पर होता है, तो देखिए ऑलमोस्ट नियर द टिप, तो सी बी का आ गया डी। नेक्स्ट देखिए इसमें सी की अगर हम बात करें तो टीलोसेंट्रिक क्या होता है? टीलोसेंट्रिक होता है एकदम टर्मिनल पर, तो सी का आ गया ए। और अगर हम सब मेटासेंट्रिक की बात करें तो ये कहाँ होता है? स्लाइटली अवे फ्रॉम सेंटर या मिडिल, तो इसीलिए डी का आंसर आएगा बी, तो इसीलिए आंसर क्या आएगा इसका 159 का सेकंड। नेक्स्ट 160 क्वेश्चन, तो देखिए the final stage of meiotic prophase first. आपको पता है मियोसिस में जो प्रोफेज फर्स्ट आती है उसको हम 5 स्टेजेस में डिवाइड करते हैं, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकाइटीन, डिप्लोटीन और सबसे लास्ट जो आती है डाइकाइनेसिस। तो इसका आंसर क्या आएगा? Fourth diakinesis. Next 161, during anaphase second of meiosis. अब देखिए एनाफेज ऑफ मियोसिस यानी कि मियोसिस की एनाफेज सेकंड में कौन सा स्टेप इसमें से होता है? तो देखिए separation of homologous chromosome wrong हो गया क्योंकि ये तो एनाफेज फर्स्ट में होता है। Homologous chromosomes pair to form bivalent, pairing भी एन, अ, जो, अ, प्रोफेज फर्स्ट है उसमें होती है। सिस्टर क्रोमेटिड्स सेपरेट, ये राइट है क्योंकि इसमें क्या होगा, जो सेपरेटेड होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं वो एनाफेज में उनका सेंट्रोमियर स्प्लिट होता है, ठीक है, और सिस्टर क्रोमेटिड्स एक दूसरे से कैसे हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं। तो आंसर आएगा इसका थर्ड। नेक्स्ट 162, तो देखिए इधर यहां आपको ये कंसीडर फॉलोइंग पेयर्स दे रखे हैं, इसमें अगर हम देखें तो देखिए आपको करेक्टली पेयर या करेक्टली मैच पेयर देखना है। तो देखिए सबसे पहला सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स, यानी कि अगर हम सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स की बात करें तो इसका फॉर्मेशन किसमें होता है, जाइगोटीन में होता है, बिल्कुल राइट है। रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स कहाँ बनते हैं, पैकाइटीन स्टेज में, वहीं पर क्रॉसिंग ओवर होता है, राइट है। टर्मिनलाइजेशन ऑफ कियाज्मेटा ये कहाँ होता है, डाइकाइनेसिस में।
बिल्कुल राइट है। Dissolution of synaptonemal complex, synaptonemal complex का डिसोल्यूशन डिप्लोटीन में होता है, बिल्कुल सही है। जैसे ही पैकाइटीन में क्रॉसिंग ओवर कंप्लीट होती है, सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स डिसोल्यू, उसका डिसोल्यूशन हो जाता है। बाईवेलेंट फॉर्मेशन लेप्टोटीन रॉन्ग है, क्योंकि अगर हम बाईवेलेंट के फॉर्मेशन की बात करें जाइगोटीन में फॉर्म होते हैं, बट वो क्लियरली विजिबल कहाँ होते हैं, पैकाइटीन स्टेज में। तो यहाँ पर करेक्टली मैच पेयर कौन कौन से हो गए, ए बी सी डी, यानी कि 4, आंसर सेकंड। नेक्स्ट 163, तो देखिए इधर, if a diploid cell has 16 chromosomes then how many chromatids are visible in its metaphase. अब देखिए इधर, अगर मेटाफेज क्रोमोसोम की बात करें तो मेटाफेज में ईच क्रोमोसोम के बाद ईच क्रोमोसोम के पास कितने क्रोमेटिड होते हैं, ध्यान रखना 2 क्रोमेटिड होते हैं। तो अब हमें दे रखा है टू एन इक्वल टू कितना दे रखा है, 16 क्रोमोसोम। तो जब ईच क्रोमोसोम के पास मेटाफेज में 2 क्रोमेटिड होते हैं तो 16 क्रोमोसोम के पास कितने क्रोमेटिड होंगे टोटल, 32, आंसर सेकंड। 164, यहां देखिए डीएनए रेप्लिकेशन अकर्स ड्यूरिंग, अगर हम डीएनए रेप्लिकेशन की बात करें पूरे सेल डिवीजन में एक ही जगह होता है DNA replication in S phase. अब यहाँ एस फेज आपको दे नहीं रखा, लेकिन एस फेज किसमें इंक्लूड होता है, इंटरफेज में, तो आंसर क्या आएगा इसमें, तो देखिए 164 में आंसर क्या आएगा, इंटरफेज, आंसर 4। नेक्स्ट 165, तो देखिए इधर the number of chromatids in a chromosome at anaphase. अब देखिए एनाफेज में क्रोमेटिड्स के नंबर के बारे में पूछा है, तो यहां पर फर्स्ट देखिए 2 इन माइटोसिस। अगर हम माइटोसिस की एनाफेज को देखें तो एनाफेज में तो सेंट्रोमियर स्प्लिट हो जाते हैं, इस केस में बोथ जो क्रोमेटिड्स होते हैं वो एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं, तो 2 इन माइटोसिस रॉन्ग हो गया, 1 इन माइटोसिस ये राइट है, 2 ईच इन माइटोसिस रॉन्ग हो गया क्योंकि माइटोसिस में एनाफेज में सिंगल है, ये भी गलत हो गया। आंसर क्या होगा, सेकंड। अब यहां ध्यान रखना मियोसिस की बात करें तो मियोसिस में एनाफेज फर्स्ट, एनाफेज फर्स्ट में जब आप देखोगे तो होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं, लेकिन वहां पर सेंट्रोमियर स्प्लिट नहीं होता, इसीलिए ईच क्रोमोसोम के पास 2 क्रोमेटिड्स प्रेजेंट होते हैं। तो यहां पर किसके रिस्पेक्ट में दे रखा है, एनाफेज फर्स्ट।
Next 166, in an angiosperm how many microspore mother cell are required to produce 100 pollen grains. अब यहाँ पर अगर हम पॉलन ग्रेन्स के डेवलपमेंट की बात करें तो पॉलन मदर सेल, अगर एक पॉलन मदर सेल होती है तो उसमें एक मियोसिस होता है और वन मियोसिस के बाद फोर माइक्रोस्पोर्स का डेवलपमेंट होता है और यही माइक्रोस्पोर किसमें डेवलप हो जाते हैं, पॉलन ग्रेन्स में। तो अब देखिए, यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि एक पोलन मदर सेल से एक मियोसिस के बाद फोर पॉलन ग्रेन्स का डेवलपमेंट हो रहा है। तो अगर हमें 100 या 100 पॉलन ग्रेन्स बनाने हैं तो इसमें आप 4 का डिवाइड कर दोगे, क्योंकि 4 पॉलन ग्रेन्स बन रहे हैं, तो हमें पॉलन मदर सेल्स पता लग जाएंगे। तो पॉलन मदर सेल्स कितनी आ रही हैं, 25, और इन्हीं 25 पॉलन मदर सेल्स में तो मियोसिस होगा तब क्या बनेंगे, 100 पॉलन ग्रेन्स। तो कितनी म-, पॉलन मदर सेल रिक्वायर्ड होंगी या microspore mother cell, 25। Next 167, how many DNA turn present in a nucleosome. अगर हम न्यूक्लियोसोम में, एक न्यूक्लियोसोम में डीएनए के टर्न की बात करें तो ध्यान रखना इसमें जो वन न्यूक्लियोसोम के अंदर डीएनए का जो टर्न होता है वो वन थ्री बाई फोर्थ या आप ये कह सकते हो वन पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। तो आप इसमें अगर आंसर देखें कौन सा आएगा, second. Next 168, read the following statement and select correct option. क्या करना है हमें इसमें से करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। तो देखिए इधर M phase represent the phase when the actual cell division occurs, बिल्कुल राइट है, क्योंकि इंटरफेज में सेल डिवीजन नहीं होता, एम फेज में ही एक्चुअल सेल डिवीजन होता है। Interphase represent the phase between two successive M phase, बिल्कुल राइट है। अगर हम देखें पहले इंटरफेज होती है, फिर एम फेज, फिर इंटरफेज, फिर एम फेज, तो सक-, दो सक्सेसिव एम फेज के बीच में कौन सी फेज आ रही है, इंटरफेज। नेक्स्ट देखिए, in 24 hours Average duration of cell cycle of a human cell, cell division proper last for only about an hour, बिल्कुल राइट है। अगर हम देखें ह्यूमन सेल के रिस्पेक्ट में तो इंटरफेज 23 आवर्स या 23 घंटे का समय लेती है, जबकि ये जो एम फेज है वो कितना टाइम लेती है, एक घंटे का समय लेती है, और ये सेल डिवीजन कितना, एक घंटे का समय लेती है, बिल्कुल राइट है। The M phase last more than 95%, ये रॉन्ग हो गया क्योंकि एम फेज को अगर हम देखें वो लेस देन 5% टाइम लेती है, जबकि यहाँ क्या लिखा है मोर देन 95, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। तो इसमें कौन से राइट स्टेटमेंट हो गया, first, second and third, answer आएगा first. Next 169, meiosis second is characterised by. अब अगर मियोसिस सेकंड की बात करें तो देखिए इधर क्रॉसिंग ओवर इन होमोलोगस, यानी कि होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में यहाँ पर कोई भी क्रॉसिंग ओवर नहीं होती क्योंकि वो मियोसिस फर्स्ट में होता है। डिसजंक्शन ऑफ होमोलोगस रॉन्ग, क्योंकि यहाँ होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन मियोसिस फर्स्ट में ही हो चुका होता है। सेपरेशन ऑफ क्रोमेटिड्स, ये बिल्कुल राइट है, ठीक है। तो ध्यान रखना इसमें क्या होता है, मियोसिस फर्स्ट में होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं, जबकि मियोसिस सेकंड में सेपरेटेड जो होमोलोगस क्रोमोसोम है उनके क्रोमेटिड्स सेपरेट होते हैं। Answer third. 170, which histone protein is outside the nucleosome core. तो अगर हम न्यूक्लियोसोम कोर की बात करें तो देखिए इधर ये हिस्टोन ऑक्टामर, या इसी को हम हिस्टोन कोर भी बोलते हैं या इसे हम हिस्टोन ऑक्टामर भी बोलते हैं। तो ये जो हिस्टोन कोर है इसमें कौन-कौन सी प्रोटीन प्रेजेंट होती है, histone H two A, H two B, H three, H four, ये फोर हिस्टोन प्रोटीन्स प्रेजेंट है, लेकिन एच वन इसमें नहीं होती, तो इसीलिए आंसर क्या होगा, answer first, histone H one. Next 171, तो इधर देखिए chiasmata formation occurs during, chiasmata का फॉर्मेशन कब होगा, ध्यान रखना कियाज्मेटा कब बनते हैं, जब क्रॉसिंग ओवर कंप्लीट हो जाती है और जो सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स है वो डिसॉल्व होना शुरू होता है। तो इस केस में जब दोनों होमोलोगस क्रोमोसोम एक दूसरे से दूर जाते हैं तो एक्स शेप्ड स्ट्रक्चर बनता है। इस एक्स शेप्ड स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं कियाज्मेटा।
तो आप देख रहे हो ये जो एक्स शेप स्ट्रक्चर बन रहा है, इस एक्स शेप्ड स्ट्रक्चर को ही हम क्या बोलेंगे, कियाज्मेटा। ये कब होता है? पैकाइटीन के बाद जब सेल में प्रोफेज फर्स्ट की डिप्लोटीन स्टार्ट होती है। तो ध्यान रखना आंसर क्या आएगा, diplotene, answer first. Next 172, consider the following statements. यहाँ न्यूक्लियस से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट दे रखे हैं। Size of perinuclear space is 10 to 50 nanometre, बिल्कुल राइट दे रखा है। कितना होता है? 10 से 50 नैनोमीटर का साइज होता है दोनों न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बीच में जो पेरी न्यूक्लियर स्पेस है उसका। बी देखिए, interphase nucleus is the nucleus of a cell when it is dividing. ये रॉन्ग हो गया क्योंकि अंतरावस्था में जो केंद्रक होता है वो विभाजन, जब सेल विभाजन नहीं कर रही होती है उस समय ये इंटरफेज में होता है, wrong. The outer nuclear membrane usually continuous with the Golgi complex. अगर हम न्यूक्लियस की बात करें तो इसकी आउटर मेम्ब्रेन कंटिन्यूअस होती है विथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जबकि यहां क्या दे दिया, गोल्जी बॉडी, रॉन्ग हो गया ये। Nuclear pore are form by the fusion of its two membrane, ये बिल्कुल राइट है। दो, दो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जब फ्यूज हो जाती हैं तो बीच में क्या बनते हैं, पोर, तो इसीलिए ध्यान रखना ये करेक्ट है। Smaller and less in number nuclei are present in the cells actively carry out protein synthesis, wrong है। अगर ऐसी सेल जो प्रोटीन ज्यादा अमाउंट में फॉर्म कर रही है उसमें अगर हम देखें तो प्रोटीन ज्यादा बनाने हैं तो इस केस में राइबोसोम ज्यादा चाहिए और आरआरएनए, तो आरआरएनए जब ज्यादा चाहिए तो न्यूक्लियोलस या न्यूक्लियोलाई, जिसे प्लूरल फॉर्म में हम न्यूक्लियोलाई कहते हैं, उसका नंबर लेस नहीं होता बल्कि ज्यादा होता है और वो लार्जर साइज की होती है, स्मॉलर नहीं। तो इसीलिए ये स्टेटमेंट कैसा हो गया, रॉन्ग। अब हमसे पूछा है करेक्ट स्टेटमेंट, तो कौन सा हो गया, ए एंड डी, तो आंसर आएगा इसमें फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम यहाँ डिस्कस करते हैं 173, in a plant haploid chromosome number is 10, how many chromosomes are present in anaphase of first meiotic division. यानी कि यहाँ पर आपको हैप्लॉइड जो प्लांट सेल है उसमें क्रोमोसोम नंबर यहाँ शो कर रखे हैं, और अगर हम क्रोमोसोम नंबर की बात करें कितने हैं यहाँ, 10 क्रोमोसोम नंबर दे रखे हैं। और आपसे पूछा है कि फर्स्ट मियोटिक डिवीजन यानी कि मियोसिस फर्स्ट की एनाफेज में क्रोमोसोम नंबर कितने होंगे। तो देखिए इधर यहाँ आपको क्या दे रखा है, एन इक्वल टू 10। अब जब मियोसिस होगा तो वो डिप्लॉइड सेल में होगा, यानी कि टू एन इक्वल टू कितना होगा, 20। अब जब मियोसिस फर्स्ट होगा तो एनाफेज फर्स्ट में होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं, सेंट्रोमियर स्प्लिट नहीं होते। इसीलिए यहाँ पर G one sorry G two phase में जितने क्रोमोसोम होंगे वही एनाफेज फर्स्ट में प्रेजेंट होंगे, यानी कि हमारा जो आंसर आएगा वो कितना होगा, 20। तो ध्यान रखना यहाँ पर क्रोमोसोम का सेपरेशन होता है बट होमोलोगस क्रोमोसोम उसी सेल में प्रेजेंट है, इसीलिए क्या होगा answer first 20। 174, if at the end of meiosis each of four daughter cells have four chromosomes, how many chromosomes were in mother cell? अब यहां आपसे पूछा गया है कि ये जो डॉटर सेल्स हैं, सॉरी डॉटर सेल है, डॉटर सेल में कितने क्रोमोसोम है, 4, तो एन इक्वल टू आपको कितना दे दिया, 4 क्रोमोसोम। अब इसने पूछा है मदर सेल में कितना होगा, तो अगर हम मदर सेल में बात करें तो मदर सेल होगी टू एन, क्योंकि मियोसिस के बाद है तो मदर सेल डिप्लॉयड होगी, तो इस केस में टू एन बराबर कितना हो जाएगा, 8, तो आंसर क्या आएगा, 8 क्रोमोसोम। 175 देखिए, which of the following is not a part of human chromosomes. यहां अगर ह्यूमन क्रोमोसोम्स के पार्ट की बात कर रखी है तो देखिए न्यूक्लियोसोम बिल्कुल होगा, तो देखिए न्यूक्लियोसोम की अगर हम बात करें तो न्यूक्लियोसोम इसमें होगा, हिस्टोन होगा, सेंट्रियोल नहीं होंगे, सेंट्रोमियर होगा, तो आंसर क्या आएगा, थर्ड, क्योंकि सेंट्रियोल साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होता है, क्रोमोसोम का पार्ट नहीं है, आंसर आएगा थर्ड। नेक्स्ट 176, phragmoplast is precursor of. अभी मैंने आपको डिस्कस किया था प्लांट सेल के रिस्पेक्ट में जब साइटोकाइनेसिस होती है तो साइटोकाइनेसिस के टाइम पर ये जो सेल है इस सेल के मिडिल में कुछ वेसिकल्स अरेंज होती हैं। ये जो वेसिकल्स हैं वो किसका, इनको हम क्या बोलते हैं, फ्रेग्मोप्लास्ट। इन्हीं फ्रेग्मोप्लास्ट जब आगे कन्वर्ट होता है तो वो फॉर्म करता है सेल प्लेट। तो इसका मतलब सेल प्लेट कहाँ से फॉर्म हुई है, फ्रेग्मोप्लास्ट से। तो प्रीकर्सर यानी कि ये जो फ्रेग्मोप्लास्ट किसका प्रीकर्सर होगा, आगे चलकर क्या बनाएगा, सेल प्लेट। तो आंसर क्या आएगा, फर्स्ट।
नेक्स्ट देखिए 177, significance of meiosis lies in. अब देखिए सिग्निफिकेंस की बात करें, किसके सिग्निफिकेंस, मियोसिस के। तो देखिए इधर प्रोडक्शन ऑफ जेनेटिक वेरिएबिलिटी बिल्कुल राइट है, maintaining constancy of chromosomes number during sexual reproduction right है, reduction of chromosomes to one half बिल्कुल राइट है, इसमें ऑल ऑफ these आएंगे क्योंकि अगर हम, अ, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या मियोसिस के सिग्निफिकेंस की बात करें, क्या करता है, जेनेटिक वेरिएबिलिटी को डेवलप करता है, इसी से न्यू स्पीसीज का डेवलपमेंट होता है। नेक्स्ट, ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइम पर क्रोमोसोम को मेंटेन करके भी, यानी कि जनरेशन आफ्टर जनरेशन जो क्रोमोसोम नंबर है वो मियोसिस के कारण ही क्या होते हैं, मेंटेन बने रहते हैं। और क्यों बने रहते हैं, क्योंकि इसमें क्रोमोसोम नंबर कैसे हो जाते हैं, हाफ हो जाते हैं। Next 178, G zero stage of cell denotes. अब देखिए अगर हम जी जीरो स्टेज की बात करें तो जी वन से एग्जिट होने के बाद सेल एक इनएक्टिव स्टेज में चली जाती है जिसको हम बोलते हैं जी जीरो फेज। तो देखिए टेम्परेरी पॉज बिल्कुल, check point before entering next phase गलत है, यहाँ कोई चेक पॉइंट नहीं है। डेथ ऑफ सेल गलत है क्योंकि सेल लिविंग स्टेज में, अ, बनी रहती है। Entry of cell in cell cycle wrong, क्योंकि यहाँ पर एंट्री नहीं हो रही है बल्कि थोड़े टाइम के लिए सेल क्या करती है, सेल साइकिल को सस्पेंड कर देती है और वो कहाँ चली जाती है, जी जीरो फेज में। तो हम क्या कह, कह सकते हैं कि ये टेम्पररी पॉज है सेल साइकिल का। आंसर होगा first. Next 178, sorry 179, tetrad is made of, यानी कि अगर हम टेट्राड की बात करें तो जब होमोलोगस क्रोमोसोम्स के बीच में पेयरिंग होती है, दो होमोलोगस क्रोमोसोम्स के बीच में, तो ये जो स्ट्रक्चर बनता है इस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं बाईवेलेंट, जो जाइगोटीन में फॉर्म होते हैं लेकिन पैकाइटीन में क्लियरली विजिबल होते हैं। तो इस स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, बाईवेलेंट, या इसी का एक और नाम है टेट्राड, क्योंकि इसमें कितने, अ, क्रोमेटिड हैं, चार हैं, 1 2 3 4। अब देखिए इधर कितने क्रोमोसोम हैं, दो होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं, बल बट यहां पर क्रोमेटिड कितने हैं, चार। तो देखिए इधर 4 होमोलोगस क्रोमोसोम गलत हो गया क्योंकि कितने हैं आपको क्लियरली दिख रहा है, दो हैं। 2 homologous chromosomes each with 2 chromatids, answer आएगा सेकंड, क्योंकि दो होमोलोगस क्रोमोसोम है और ईच क्रोमोसोम के पास कितने क्रोमेटिड हैं, दो।
नेक्स्ट 180 नंबर देखिए, Nuclear pore are form by the fission of two membrane of nucleus. Wrong हो गया, क्योंकि यहाँ पर फिजन नहीं होता बल्कि क्या होता है, दो मेम्ब्रेन के बीच में फ्यूजन होता है। Nuclear pores are passage between the nucleus and the cytoplasm, यानी कि इसमें ये जो न्यूक्लियर पोर क्या करते हैं, पैसेज या रास्ता प्रदान करते हैं किसके लिए, बिटवीन न्यूक्लियस एंड साइटोप्लाज्म। बिल्कुल राइट है। अगर हम न्यूक्लियर पोर को देखें तो ये जो न्यूक्लियर पोर है ये साइटोप्लाज्म एंड न्यूक्लियस या न्यूक्लियोप्लाज्म के बीच में क्या है, एक पासेज है, ठीक है, तो ये बिल्कुल राइट है। Through nuclear pore movement of DNA, RNA and protein molecules take place, wrong हो गया क्योंकि डीएनए का मूवमेंट नहीं होता। Outer nuclear membrane usually remains continuous with the ER and also bears ribosome on it, बिल्कुल सही है। आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन किसके साथ कंटिन्यूअस फॉर्म में है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और इस पर क्या प्रेजेंट है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पर, राइबोसोम्स भी हैं, तो ये भी राइट है। तो इसमें अगर हम देखें कौन-कौन से करेक्ट हैं, B and D, second answer. तो ये हमने यहाँ माइनर जो टेस्ट सीरीज का माइनर सेकंड यहाँ हमने डिस्कस किया, ठीक है। आई होप आपने अच्छा किया होगा। Thank you.